हेलो दोस्तों, मैं हूं इंताफर, आप देख रहे हैं Informational Classes. आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं शिक्षक नियोजन प्रक्रिया 25 से। यह छपरा जिला का न्यूज़पेपर है और 18 जुलाई का है और हिंदुस्तान पेपर का न्यूज़ है, आप भी जाकर देख सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको इसमें जो मेन न्यूज़ दिए गए हैं, जो जानने योग्य है, उसी को बतलाऊंगा सिर्फ, और पूरे डिटेल्स में नहीं पढ़ूंगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। और बाकी सब जो डिटेल्स दिए गए हैं आप पहले से जानते ही हैं। तो चलिए, इसमें क्या महत्वपूर्ण न्यूज़ है मैं आपको बतला दूँ कि देखिए यहाँ पे लिखा गया है, स्टेट और टेट परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। यानी 2012 में जो लोग स्टेट और बीटेट पास हुए थे उनको सबसे पहले मौका दिया जाएगा। अब आपको मैं बतला दूं स्टेट और बीटेट में अंतर क्या है। तो देखिए, स्टेट जो होता है वो कक्षा नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक यानी प्लस टू तक पढ़ाने के लिए स्टेट होता है, यानी सेकेंडरी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। और बीटेट जो होता है कक्षा एक से लेकर आठ तक पढ़ाने के लिए होता है। तो दोनों पेपर में यानी स्टेट और बीटेट में जो लोग पास हुए हैं, यानी हाई स्कूल या प्लस टू में या कक्षा एक से आठ तक में, तो उन लोग जो दो जो लोग 2012 में पास हुए हैं सबसे पहले उनको प्राथमिकता दी जाएगी, उनको बहाली में लिया जाएगा। उसके बाद अगर सीट बचती है तो 2017 btet वालों को लिया जाएगा, उसके बाद जो सीटेट का मान्यता है उनको लिया जाएगा, लेकिन सबसे पहले उन्हीं को लिया जाएगा। इसमें स्पष्ट कर दिया गया है, यह छपरा जिला का न्यूज़ है। उसके बाद अगर देखा जाए तो न्यूज़ में बोला गया है कि पारदर्शिता बढ़ती जाएगी, यानी कोई भी फर्जीवाड़ा धांधली की पर रोक लगेगी, पूरी पुनः मतलब पूरे क्लियर तरीके से बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। और बाकी सब जो देखिए यहाँ पे लिखा गया है 27 अगस्त से लिए जाएंगे आवेदन, तो ठीक है, आवेदन तो आपको मालूम है 27 अगस्त से, 25 जुलाई से इन द सेंस 25 जुलाई से इस पे काम करना वो लोग शुरू करेंगे और 27 अगस्त से आवेदन शुरू हो जाएंगे। तो और बाकी सब शेड्यूल के बारे में यहाँ पे दिया गया तो आप पहले से जानते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।